गुड इवनिंग, नमस्कार, शुभ संध्या। स्वागत है आपका फार्मा एजुकेशन के सबसे बड़े डिजिटल प्लेटफॉर्म GDC CLASSES में। मैं हूं डॉक्टर अमित वर्मा और आज आपके लिए लेकर आया हूं PHARMACEUTICAL TECHNOLOGY पार्ट 3, जो कि ओवरऑल हमारी जीपैट महामैराथन सीरीज का पार्ट नंबर होने वाला है 124। चलिए, तो आज है 9th अप्रैल 2024 और 9 बजे हम फिर से हाजिर हैं आप लोगों के लिए, जीपैट एस्पिरेंट्स के लिए एक बड़े मिशन के तौर पर, जो मिशन है GPAT 2024। मिशन GPAT 2024 और मिशन महामैराथन 10,000 एमसीक्यूज एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है। जीपैट की जो कह सकते हैं कि जो डेस्टिनेशन है, आपकी जो मंजिल है, वो इस महामैराथन सीरीज से काफी कुछ, कहने का मतलब है कि महामैराथन सीरीज से आपको उस मंजिल को पाने में काफी कुछ हेल्प मिलने वाली है। 10,000 एमसीक्यूज बहुत ज्यादा एमसीक्यूज होते हैं, मींस आपको इतना प्रैक्टिस हो जाएगा, इतना प्रैक्टिस हो जाएगा कि आपको लगेगा जब जीपैट का एग्जाम आएगा तो आपको लगेगा अरे क्या पेपर है, ये तो हमें आता है। Am I audible? Good evening, good evening, good evening. चलिए तो बच्चों शुरू करें आज का डिस्कशन। चलिए तो आज का डिस्कशन शुरू करते हैं हम लोग। यहां पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा। ये किसी का एडवर्टाइजमेंट नहीं है। आप लोग सोच रहे हो मैं इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बोलता हूं तो आप लोगों को लगने लगता है सर प्रमोशन प्रमोशनल इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। नहीं बेटा, अभी फिलहाल प्रमोशनल इंफॉर्मेशन नहीं देने वाला हूं। अभी फिलहाल मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका GDC GPAT achiever test number 18 जो आपका 15 अप्रैल को होने वाला है, इवनिंग 7 पीएम से 15, 16 अप्रैल 7 पीएम तक, मींस 24 आवर्स के लिए ओपन रहेगा। और इसका सिलेबस जो है, आज जो पहला इसका जो पार्ट, इस टेस्ट का पहला पार्ट PHARMACEUTICAL TECHNOLOGY थर्ड हम आज अटेंड करने वाले हैं, उसको सॉल्व करने वाले हैं। इसके बाद next day back to back PHARMACEUTICAL TECHNOLOGY part 4, then उसके बाद फार्माकोग्नोसी सेकंड, फिर then PHARMACEUTICAL TECHNOLOGY fifth again. Means इस वीक में मेरी तीन फार्माटेक की क्लासेस होने वाली हैं, मजा आएगा। चलिए, और यहाँ पर आगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, फार्माकोलॉजी की भी और बायोटेक्नोलॉजी और फार्मास्यूटिकल मैनेजमेंट की भी आपको आ, कहने का मतलब है मॉडल पेपर्स की प्रैक्टिस कराई जाएगी। तो बच्चों जुड़े रहिए बिल्कुल, आप लोग बिल्कुल कभी भी कुछ भी काम हो, कैसा भी काम हो, उसको साइड लाइन कर दीजिए। अभी नौ बजे मतलब हम बिल्कुल बिजी हैं महामैराथन में। बोल दीजिए सबसे कि नौ बजे के बाद मुझे ना तो कॉल करें ना तो मुझे कुछ काम दे, मुझे केवल और केवल नौ से दस या नौ से साढ़े दस का जो मेरा टाइम रहेगा वो महामैराथन के लिए डेडिकेटेड रहेगा। चलिए ओके, चलिए बच्चों शुरू करें। पहले ही सिंपल, पहले ही question, Hildebrand and Scott equation is associated with the solubility, dissolution, crystallization, thermal conduction. किससे है बच्चों? चलिए, हाँ जी, पिछला अचीवर टेस्ट हो गया है। चलिए क्या होगा आंसर? जी गुड इवनिंग, इसका आंसर करिए। हिल्डेब्रांड एंड स्कॉट इक्वेशन किससे रिलेटेड है? सॉल्युबिलिटी, डिसोल्यूशन, यस, क्रिस्टलाइजेशन। जनता क्या कहती है? क्या कहती है जनता? बहुत बढ़िया। तो जनता कहेगी उसको तो मुझे बोलना पड़ेगा। जनता बोल रही ए, तो चलिए आंसर भी ए ही रहेगा। हमारा आंसर ए है, आपका भी आंसर ए है, आई नो वेरी वेल। चलिए बच्चों तो देखते हैं यहाँ पर ये पॉसिबल इसका जो डिस्क्रिप्शन है, तो यहाँ पर थर्मोडायनेमिक, अ, एक तरीके से क्या करते हैं, इस, अ, सॉल्युबिलिटी को डिटरमाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, अ, ये इस, इस इक्वेशन को यूज करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसका जो कह सकते हैं कि डिटेल डिस्क्रिप्शन अगर आपको देखना है तो लैकमैन पेज नंबर 633 पर आप इसको देख सकते हैं। चलिए बहुत बढ़िया। एम्प्यूल्स आर सील्ड बाय, कौन सी मेथड से एम्प्यूल्स को सील करते हैं? एम्प्यूल को ध्यान देना बच्चों, कीवर्ड पर ध्यान देना, मैं फिर से बोलूँगा, एम्प्यूल्स को किससे सील किया जाता है? टिप सील से, पुल सील से, बोथ ए एंड बी, और या फिर closing the, closing the opening, closing and opening with the rubber closure. हाँ जी बताइए, रबर क्लोजर से ओपनिंग और क्लोजिंग को कंट्रोल किससे करते हैं? रबर क्लोजर तो वाइल्स के लिए यूज करते हैं। किसके लिए बच्चों? वाइल्स के लिए यूज करते हैं। यहाँ पर बात हो रही है एम्प्यूल की। एम्प्यूल कैसा होता है? हर्मेटिकली सील्ड होता है, एकदम से इंटैक्ट पैकेजिंग होती है। अगर जब तक उसको तोड़ा ना जाए तब तक उससे कंटेंट बाहर नहीं निकलता है।
ओके, तो यहाँ पर बनाने के लिए हम दो तरह की सीलिंग करते हैं, एक टिप सीलिंग, टिप पर ग्लास बीड रख दिया, या ग्लास, अ, जो रहता है ग्लास रॉड को हल्का सा टिप पर रखकर उसको ट्विस्ट कर दिया तो टिप सील, और एक पुल सील होती है जिस पर आप क्या करते हो कि आपका जो कह सकते हैं कि जो, अ, आपका एम्प्यूल है और उस ग्लास रॉड को हम ऐसे ट्विस्ट करते जाते हैं और पुल करते जाते हैं। तो इस तरीके से आंसर क्या होगा बच्चों यहाँ पर, C, both A and B. चलिए आंसर ये है, डिस्क्रिप्शन ये है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एम्प्यूल की सीलिंग के लिए, टिप सीलिंग के लिए ग्लास बीड यूज करते हैं। इसके अलावा पुल सील बहुत कॉमन मेथड है, आप लोगों ने प्रैक्टिस किया भी होगा आपके लेबोरेटरी में जब आपने एम्प्यूल को सील किया होगा। वेरी गुड। चलिए, deep blue colour of glass are achieved by, बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, इसमें अगर पता भी ना होगा तो बच्चों मैं आपसे एक्सपेक्ट करूँगा इसका आंसर आप दे देंगे। Uranium oxides, cobalt oxide, manganese oxide या फिर मैंगनीज डाइऑक्साइड्स। मैंगनीज डाइऑक्साइड, ये डी आंसर है, मैंगनीज डी ऑप्शन है, मैंगनीज डाइऑक्साइड। चलिए बच्चों क्या होगा आंसर इसका? हाँ जी जल्दी जल्दी करिए आंसर, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएँगे तो आपका काम हो जाएगा। बहुत बढ़िया, जिन्होंने लगा लिया थोड़ा सा दिमाग, तो कोबाल्ट देता है कलर ब्लू। कोबाल्ट कैसा कलर देता है? ब्लू, हमने पढ़ा भी है। कोबाल्ट जो होता है उसका कलर कैसा देता है? ब्लू कलर देता है। तो आंसर भी क्या हो जाएगा आपका? कोबाल्ट ऑक्साइड। हमारा भी आंसर यही रहेगा, कोबाल्ट ऑक्साइड। यस, तो आप देख सकते हैं अंबर कलर का ग्रा-, जो आपका अंबर कलर होता है ग्लास का, वो किसके कारण होता है? आयरन के ऑक्साइड्स के कारण होता है। Brown colour, green colour, yellow green, yellow, deep blue जो कि क्वेश्चन में है, copper, cobalt oxide light blue के लिए कॉपर कंपाउंड यूज किए जाते हैं। बी को ताला लगाया जाए, लिंक लॉक्स लगा देते हैं हम इसको, गोदरेज का ताला लगा दिया। चलिए next question, which of the following statement is not true regarding the bulkiness. मैं साइड में हो जाता हूँ ताकि क्वेश्चन पूरा पढ़ सकें आप। The reciprocal of bulk density, B bulkiest substance will require container large than the required for the less bulky substances. Smaller particles shift between larger ones and increase the bulkiness. Option D, bulkiness increase with decrease in particle size. GPAT 2019 का आई थिंक ये क्वेश्चन है, 19 या 20 का क्वेश्चन है ये। और लास्ट लास्ट में हम जो माइक्रोमेरेटिक्स हम लोग खत्म करते हैं तो उसके बाद में ये बल्कीनेस आता है जो कि बल्क डेंसिटी का रेसिप्रोकल होता है। डेंसिटी मतलब कितनी कॉम्पैक्टनेस है, ध्यान दीजिएगा बच्चों, बल्कीनेस का मतलब क्या है, कितना कॉम्पैक्टनेस है, उसको क्या बोलते हैं, बल्कीनेस बोलते हैं, अ, अ, सॉरी बल्क डेंसिटी बोलते हैं। तो इसका रेसिप्रोकल मतलब उल्टा होगा, मतलब कितनी खाली जगह है उसको बल, अ, ब-, उसको क्या बोलेंगे, बल्कीनेस बोलेंगे, मतलब जस्ट अपोजिट, बल्क डेंसिटी का अपोजिट। तो ए ऑप्शन तो करेक्ट है।
अब नेक्स्ट ऑप्शन पे आते हैं, नेक्स्ट ऑप्शन बी पर बात करें तो bulkiest substance will require container larger than require for less bulky substances. Bulkiest substance जो बल्की होगा मतलब उसका बल्क वॉल्यूम ज्यादा होगा और उसके लिए बड़े बड़े कंटेनर की रिक्वायरमेंट होगी। जी हाँ, बिल्कुल सही है, बड़े कंटेनर की रिक्वायरमेंट होगी। फिर उसके बाद अगर बात करें bulkiness increase with decrease in particle size, particle size अगर डिक्रीज कर दें तो ऑब्वियस सी बात है कि उनके बीच में एम्प्टी स्पेस बढ़ेगा, डेंसिटी कम होगी, तो इसलिए डी तो एकदम से करेक्ट है। Smaller particle shift between larger one and increase the bulkiness. नहीं बेटा, यहां पर ये बल्क डेंसिटी को इंक्रीज कर रहा है, बल्कीनेस को नहीं कर रहा, बल्क डेंसिटी को इंक्रीज कर रहा है, इसलिए नॉट करेक्ट जो स्टेटमेंट है या नॉट ट्रू जो स्टेटमेंट है वो क्या होगा, सी हो जाएगा। हाँ जी बच्चों, समझ में आया? ओके, तो इसलिए सी आंसर। नहीं बेटा, बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैंने जब ये क्वेश्चन देखा था उस साल जीपैट के एग्जाम में आया तो वास्तविक में, वास्तविकता में मुझे लगा एप्टीट्यूड पेपर हर क्वेश्चन ऐसा ही होना चाहिए, एप्टीट्यूड वाला। थोड़ा सा एप्टीट्यूड अगर आप लगाएंगे तो इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन नहीं पढ़ा हो, बल्कीनेस के बारे में नहीं पता, तो आप इस क्वेश्चन को ड्रॉप करके ही आओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है, सारे पॉइंट्स उसमें कवर हो चुके हैं। The sealing in aseptic packaging is known as aseptic packaging, vacuum sealing, hermetic sealing, close sealing, thermo sealing. थोड़ा सा हम इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है ये भी। देखिए क्या होता है कि हमारा जीपैट आधा, अगर आपको आंसर पता भी ना हो तो हम 10 12 15 क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो हम ट्रिक से निकाल सकते हैं, थोड़ा सा दिमाग यूज करेंगे। एसेप्टिक पैकेजिंग कहां पर होती है? एसेप्टिक पैकेजिंग पेरेंटल मैन्युफैक्चरिंग के लिए होती है, और पेरेंटल मैन्युफैक्चरिंग में सबसे अच्छी पैकेजिंग जो मानी जाती है वो किसकी मानी जाती है? आपके किसकी? एम्प्यूल की। और एम्प्यूल जो होता है हर्मेटिकली सील्ड कंटेनर होता है। कैसा होता है बच्चों? हर्मेटिकली सील्ड कंटेनर होता है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हमारे पास क्या बनेगा? Hermetically sealing, hermetic sealing. Aseptic मतलब एम्प्यूल, और एम्प्यूल कैसा होता है? हर्मेटिकली सील्ड कंटेनर होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? हर्मेटिक सीलिंग। बहुत बढ़िया। ट्रिक से के लिए, ट्रिक से, दिमाग से काम आसानी, आसानी से हो जाएगा, हमें इतना परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जरूरत नहीं है परेशान होने की। तो vacuum sealing, hermetic sealing, close sealing और ये थर्मो सीलिंग, ये सब पॉसिबल डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ चलते हैं। Cobalt chloride filter paper test is associate with, आज का सबसे सिंपल क्वेश्चन जो जीपैट एस्पिरेंट्स है, दिल से जिन्होंने जीपैट की तैयारी या फार्मासिस्ट या डीआई किसी भी एग्जाम की तैयारी की होगी, तो सबसे अगर सिंपल क्वेश्चन अभी तक का, आज का, हो सकता है इसके बाद और भी सिंपल क्वेश्चन देखने को मिल जाए, तो उस हिसाब से आंसर मुझे ऑप्शन, लेकिन पूरे ऑप्शंस पढ़ेंगे। देखिए जल्दी का काम किसका होता है? शैतान का। हम शैतान नहीं, हम इंसान हैं।
हम जल्दबाजी नहीं करेंगे, पूरे ऑप्शंस देखेंगे। सस्पेंशन, इमल्शन, सपोजिटरीज, पेरेंटल। तो यहाँ पर सीधा सीधा इशारा किया जा रहा है cobalt chloride filter paper test जो होता है इमल्शन के आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज करते हैं। जो OW इमल्शन होता है उसमें कोबाल्ट क्लोराइड फिल्टर पेपर जिसका कलर कैसा होता है, ब्लू, ब्लू से उसका कलर कन्वर्ट होके क्या हो जाता है, पिंक में कन्वर्ट हो जाता है। और WO के केस में इस टाइप का कोई चेंजेस नहीं होते। हाँ जी बच्चों, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छी, सुंदर, अति सुंदर। चलिए, ये डिफरेंट टाइप के टेस्ट हैं, आपने पढ़े भी हो, dye test, dilution test, conductivity test, creaming test, fluorescent test, cobalt chloride test, एक बॉटलिंग पेपर टेस्ट भी होता है, होता है। चलिए, which of the following equipment can produce fine emulsion? Fine emulsion कौन प्रोड्यूस करेगा? Ultrasonic vibrator, cone and plate, test grinder, Ostwald emulsifier. ऐसा ही क्वेश्चन हम लोगों ने लास्ट मैराथन में पढ़ा था, वो थोड़ा सा अलग था। यहाँ पर जो ऑप्शन है वो वहाँ पर क्वेश्चन था और यहाँ पर जो क्वेश्चन है वहाँ पर एक ऑप्शन था। अब लास्ट मैराथन जिन बच्चों ने अटेंड की होगी वो फट से इसका आंसर निकाल लेंगे। क्या होगा? बहुत अच्छे, क्या होगा बच्चों आंसर? बहुत बढ़िया, अल्ट्रासोनिक वाइब्रेटर, अल्ट्रासोनिफायर जो होता है वो फाइन इमल्शन प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। मैंने बताया था लास्ट क्वेश्चन, ध्यान है कि कितने बच्चों को ध्यान है कि लास्ट मैराथन, लास्ट जो मैराथन मैंने लिया था उसमें ये क्वेश्चन था कि नहीं, बताओ, बोलो हाँ। चलिए, A is the right answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए, ये देखिए डिफरेंट टाइप के जो कह सकते हैं इक्विपमेंट्स होते हैं जो कि यूटिलाइज किए जाते हैं इमल्शन को बनाने के लिए, जैसे Hirscher homogenizer, colloidal mill, ultrasonic vibrator, इसको फोलम लिक्विड विसल्स के नाम से भी जानते हैं, और प्रोब सोनिकेटर। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल, बहुत बढ़िया, तैयारी है भरपूर। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। When the particle are in secondary minimum, what will be its effect on formulation? DLVO theory का क्वेश्चन है, सीधा हमारे दिमाग में DLVO थ्योरी का वो ग्राफ आ जाना चाहिए। हमारा जो ग्राफ था ना, वो वाला ग्राफ, ये सेकेंडरी मिनिमा, प्राइमरी मिनिमा, यदि ध्यान होगा थोड़ा सा, अगर ध्यान होगा आप लोगों को बच्चों, वैसे तो ध्यान होगा, होशियार हो आप लोग।
ठीक है, ये प्राइमरी प्राइमरी मिनिमा था, प्राइमरी मैक्सिमा था और ये सेकेंडरी मिनिमा था, था कि नहीं? बोलो हाँ, बोला हाँ था सर, कुछ कुछ याद आया, कुछ कुछ याद आया, हाँ था, था सर। तो prevent coagulation, flocculation, irreversible coagulation, reversible coagulation. तो क्लियर हम फ्लॉकुल, जो फ्लॉकुलेटेड सिस्टम जनरेट करते हैं तो वो फ्लॉकुलेटेड सिस्टम कब जाके जनरेट हो जाता है? जब पार्टिकल एक दूसरे के नजदीक आ जाते हैं, पास पास आ जाते हैं। कहां पर आते हैं? अभी जहां पर देखें तो पार्टिकल एक दूसरे से दूर दूर डिस्टेंस पर ज्यादा पे है। सेकेंडरी मिनिमा पर जाकर पार्टिकल एक दूसरे के अत्यधिक नजदीक आ जाते हैं। Particles comes very close to each other and they will become in the flocculated system. तो क्या बन जाएगा बच्चों आपका? फ्लॉकुलेटेड सिस्टम बन जाएगा। डेफिनेटली, डेफिनेटली आंसर क्या होगा? बी होगा। डेफिनेटली आंसर क्या होगा? बी, फ्लॉकुलेशन। आप देख सकते हैं प्राइमरी मिनिमम में हाईली अट्रैक्शन होता है, इरिवर्सिबल कोगुलेशन होता है। प्राइमरी मैक्सिमम है कोगुलेशन को प्रिवेंट करने के लिए हाईली रिपल्शन होता है, और सेकेंडरी मिनिमम है वीक वीक अट्रैक्शन फोर्सेस डेवलप हो जाते हैं, फ्लॉकुलेशन क्रिएट हो जाते हैं। ये मैंने ग्राफ बताया था, वो पूरा एक कंपोजिट ग्राफ ये है आपके लिए। बहुत अच्छी, बहुत अच्छे, very good. Identify the incorrect statement. ये बड़ा मुश्किल रहते हैं क्वेश्चन, थोड़ा सा हमें इसको घुमाते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चंस को, क्वेश्चन परेशान करते हैं। Hydrophobic polymer are used for preparation of gel. Type 1 gel formed due to covalent interaction between the adjacent polymer chain. Type 2 gel are formed due to hydrogen bond or electrostatic or van der Waals interaction between polymer chain. Option D, tragacanth flakes is an example of zero gel. Okay, बहुत बढ़िया। अब यहां पर देखिए हमें ज्यादा कुछ पता नहीं है इस क्वेश्चन के बारे में, हमें नहीं पता। सपोज मैं आपकी जगह, मुझे नहीं पता, मुझे ये ऑप्शन नहीं पता, ये ऑप्शन नहीं पता, ये ऑप्शन नहीं पता, लेकिन मुझे ये जरूर कंफर्म है कि हाइड्रोफोबिक पॉलीमर को यूज नहीं किया जाता जेल बनाने के लिए, हाइड्रोफिलिक पॉलीमर यूज करते हैं, water insoluble hydrophilic polymer use करते हैं, करते हैं कि नहीं? अब वो मिल गया आंसर हमें। अभी हमें इनके बारे में जानकारी नहीं है, नॉलेज नहीं है कि बी ऑप्शन और सी ऑप्शन क्या कह रहा है, लेकिन, लेकिन यहां पर, यहां पर यह तो तय है कि ए ऑप्शन पूर्णतः गलत है, 100% इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि यहां पर हाइड्रोफिलिक होता तो स्टेटमेंट सही होता, लेकिन यहां पर क्या हाइड्रोफोबिक है तो स्टेटमेंट कतई सही नहीं है। तो कतई सही जवाब क्या होगा आपका? ए होगा, क्योंकि बी सी डी ये तीनों ही करेक्ट है, इनको याद रखिएगा। टाइप ए जेल बनाने के लिए आपको कौन से किस टाइप के बॉन्ड क्रिएट करने पड़ेंगे, आपको कोवालेंट इंटरेक्शन क्रिएट करने पड़ेंगे पॉलीमरिक चेन के बीच, और टाइप टू जेल बना जेल बनाने के लिए आपको हाइड्रोजन बॉन्ड या इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड या वंडरवाल इंटरेक्शन की रिक्वायरमेंट होगी। ओके, चलिए ये को ताला लगा दिया हमने, और ये शायद सही आंसर भी होना चाहिए, मेरे हिसाब से करेक्ट आंसर यही होना चाहिए। चलिए यही सही आंसर है, जनता ने बोल दिया वो सही है। ये इसका डिस्क्रिप्शन है, type A gel, type B gel.
चलिए आगे बढ़ चलते हैं। Question number tenth, following are the substance used in formulation of jellies except. चलिए बच्चों, जेलीज कौन को बनाने के लिए जेलीज, ठीक है, सब्सटेंस के बारे में बात हो रही है और एक्सेप्ट के बारे में बात हो रही है। तीन चीजें यहाँ पर कीवर्ड हमारे पास है। सब्सटेंस कौन सा जेलीज के लिए यूज नहीं होता। देखिए ये सब क्या है आपके हाइड्रोफिलिक पॉलीमर है, ये ये ये, तो ये तो जेलीज बनाने के लिए हंड्रेड परसेंट यूज होंगे, ये तीनों के तीनों यूज होते हैं। हमने एक्सेप्ट निकालना है तो क्या बचा हमारे पास, ग्लिसरीन। हमारे पास क्या बचा, ग्लिसरीन। तो यहाँ पर बच्चों ग्लिसरीन क्या हो जाएगा, एकदम से करेक्ट और परफेक्ट आंसर हो जाएगा। इन कीवर्ड्स पे बच्चों हमें ध्यान देना पड़ेगा, कीवर्ड्स पर ध्यान देना पड़ेगा। देखिए मैं बार-बार बोलता हूँ कि जीपेट में सबसे बड़ा हमारे लिए जो कह सकते हैं सांप सीढ़ी का खेल एक होता है। सांप सीढ़ी खेला होगा आप लोगों ने सब, सबने, लेडर स्नैक, तो उसमें लेडर भी होती है, स्नैक भी होता है। और वो 98 नंबर वाला जो 98 है 99 नंबर पर जो स्नैक होता है, सांप होता है, वो काटता है तो बिल्कुल नीचे लेकर आ जाता है। तो जीपेट के एग्जाम में यही सबसे बड़ी विडंबना है कि माइनस मार्किंग यहाँ पर आपके लिए स्नैक का काम करती है, सांप का काम करती है। अगर आपने माइनस मार्किंग अत्यधिक की तो रैंक पीछे जाएगी और साथ ही साथ सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी भी कम होती चली जाएगी। तो बोला सर माइनस मार्किंग तो आपने बता दी कि वो स्नैक होता है, तो लैडर क्या काम आती है? लैडर वो काम आती है जिसके बारे में आपको क्वेश्चन का आंसर पता नहीं है, लेकिन आपने फिर भी चार अंक उससे झटक लिए उस क्वेश्चन पेपर से। कैसे? एलिमिनेशन मेथड लगाकर। कौन सी एलिमिनेशन? या फिर एक ऐसा ऑप्शन आपको सॉलिड पता है, ये तो हो ही नहीं सकता, जैसे पिछले क्वेश्चन में था, ये तो हो ही नहीं सकता, हाइड्रोफोबिक पॉलीमर से जेल बन ही नहीं सकता, आप अड़े हुए थे, बी सी डी कुछ भी है गोली मारो उनको, लेकिन ए तो पूर्णतः गलत है। ये क्वेश्चन आपके लिए लैडर का काम करते हैं। ध्यान दीजिएगा बच्चों, किसके लिए काम करते हैं? लैडर का काम करते हैं। इसलिए एक सांप सीढ़ी के खेल में हमें सांप से बचना है, माइनस मार्किंग से बचना है और लैडर का इस्तेमाल जरूर करना आपको मिलेगी, वो बोनस रहेंगे। वो ऐसे रहते हैं, उनको मजा आता है, वो क्वेश्चन पर खुशी नहीं होती। जो क्वेश्चन आपसे बन रहे हैं आपको क्लियर पता है वो सही हो गया, वो उनको खुशी नहीं होती। खुशी उनसे होती है जो आपने थोड़ा सा एप्टीट्यूड लगा के, आपने एलिमिनेशन मेथड लगाकर आपने और आपने, अ, जो कह सकते हैं कि एक, एक, एक ऑप्शन पकड़ के बैठ गए उस तरीके से, तो उसमें बड़ा मजा आता है उस क्वेश्चन को अगर करेक्ट होता है तो। ठीक है, चलिए समझ रहे बात को, एग्री है? चलिए आंसर देख लेते हैं। आंसर डी ग्लिसरीन है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और ग्लिसरीन यूज नहीं होता, सभी के सभी पॉलीमर है यूज किए जाते हैं, लेकिन ग्लिसरीन यूज नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Which of the following is an example of hydrophilic base?
ओके, हाइड्रोफिलिक बेस। अब कहां पहुंच गए हम, थोड़ा सा दिमाग में आ रहा है। हाइड्रोफिलिक बेस, बेस मतलब कहां हम पहुंच गए, सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म में हम पहुंच गए। अगर बात करें तो हम पहुंच गए आपके, अ, सपोजिटरी डोजेस फॉर्म पर। बेस की बात तो वहीं पर होती है बेसिकली। तो हाइड्रोजनेटेड ऑयल, ऑयल है मतलब दूर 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 से लेना नहीं, हाइड्रोफिलिसिटी दुश्मन है एक दूसरे के। इमल्सिफाइड कोकोआ बटर, ये, ये कोकोआ बटर, बटर मतलब थियोब्रोमा ऑयल, कहां से हाइड्रोफिलिक होगा? विटेप्सॉल, ये भी आपका मॉडिफाइड एक तरीके का बेस होता है, ऑयली बेस्ड होता है। अब यहां पर हमें दिख रहा है ग्लिसरीन और जिलेटिन। वाओ, ग्लिसरीन और जिलेटिन। ग्लिसरीन मतलब ओएच ग्रुप, जिलेटिन मतलब हाईली वाटर सॉल्युबल कंपाउंड। अब इन दोनों का संयोग, इन दोनों का कॉम्बिनेशन, इन दोनों का मिक्सचर से अच्छा मिक्सचर, हाइड्रोफिलिक मिक्सचर क्या हो सकता है? ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? सी। आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? C is the correct answer. चलिए, हमने अपने आईक्यू का यूज करके, हमने अपनी एप्टीट्यूड का यूज करके इस क्वेश्चन को सही कर दिया, हमें पता नहीं था। चलिए, तो ये है आपके इमल्सीफाइंग बेस होता है आपका मसास्ट्राना, वेटेप्सॉल और मस्सुपॉल। चलिए, in dash white powder deposit at the surface mainly it occurs in suppository made with cocoa butter. Cocoa butter suppository के साथ में एक प्रॉब्लम होती है, उस प्रॉब्लम को यहां पर कोट किया गया। उस प्रॉब्लम का नाम क्या हो सकता है? ब्लूमिंग हो सकता है, ब्रिटलनेस हो सकता है, रेंसिडिटी हो सकता है, इनकम्पेटेबिलिटी हो सकता है। बच्चों सोचो थोड़ा सा, अगर पता भी ना हो हम आंसर को निकाल सकते हैं। व्हाइट पाउडर बन रहा है, हमने टेबलेट में थोड़ा थोड़ा सुना था, क्या सुना था कि उसमें ब्लूमिंग या हेजिंग हो जाती है एक तरीके से, ब्लूमिंग हेजिंग डल फिल्म सुना था टैबलेट में, तो वैसी ब्लूमिंग कुछ व्हाइटिश व्हाइटिश हो गई हमारी सपोजिटरी, मतलब उसको क्या बोलेंगे? ब्लूमिंग। क्या बोलेंगे हम इसको? ब्लूमिंग। नहीं पता हमें आंसर, लेकिन आंसर निकालेंगे, कहीं ना कहीं हम तीर में तुक्का लगाएंगे, इसको तीर में तुक्का लगाना बोलते हैं, हाँ, तुक्के में तीर, कुछ भी कह लीजिए, तीर में तुक्का है, तुक्के में तीर, आंसर बनना चाहिए, चार नंबर मिलना चाहिए, ये जरूरी है। तो ब्रिटलनेस में तो फ्रेगाइल हो जाती है, रेंसिडिटी में ऑक्सीडेशन हो जाता है, इनकम्पेटेबिलिटी अलग तरीके से होती है, लेकिन व्हाइट पाउडर डिपॉजिट हो रहा है तो मतलब ये ब्लूमिंग है, मतलब ये क्या ब्लूमिंग है। तो A is the right answer. चलिए, तो देख सकते हैं यहां पर डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम्स हैं जो कि एसोसिएटेड है किसके साथ में, सपोजिटरी के साथ में। चल बहुत अच्छे।
Most commonly used method for the producing suppository on both small and large scale production पर कौन सी मेथड यूज करते हैं? देखिए आपको घुमा दिया, स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल दोनों पर। Hand moulding, compression moulding, pour moulding, all of these. हाँ जी बच्चों बताइए क्या होगा आंसर, क्या होगा बोलिएगा। हैंड मोल्डिंग बहुत मैंने आपको बताया था कि ये बहुत कम, मतलब कह सकते हैं कि लोअर स्केल पर हम इसको यूज करते हैं, मतलब लोअर स्केल मतलब स्मॉल स्केल पर यूज करते हैं। कंप्रेशन मोल्डिंग को हम लार्ज स्केल पर यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर स्मॉल और लार्ज दोनों पूछा गया है, स्मॉल और लार्ज दोनों पूछा गया है। क्या होगा आंसर? ऑल। अरे भैया जहाँ देखा ऑल वहाँ लालच में पड़ जाते हो, कैसे काम चलेगा? मैंने पहले ही बोला हर डी आंसर करेक्ट नहीं होता और हर नन आंसर इनकरेक्ट नहीं होता। हर चमकदार चीज सोना नहीं होती और हर काली चीज कोयला नहीं होती, समझिएगा बात को, ठीक है ना। तो डी नहीं, डी देखा नहीं, ताला लगा दिया, ताला ही लगा दिया, लॉक, लिंक लॉक लगा दिया, किसी ने गोदरेज लॉक लगा दिया। क्वेश्चन को पढ़ो बेटा, स्मॉल और लार्ज दोनों पूछा गया है, एक मेथड सिलेक्ट करनी है, नहीं तो क्वेश्चन कैसे बनता। कुछ कुछ लोग दे रहे हैं आंसर सी, और आई थिंक आंसर सी ही होगा। Poor, pour moulding, pour moulding method एक ऐसी मोल्डिंग मेथड होती है जिसमें स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल दोनों तरीके से हम क्या कर सकते हैं, यूज बना सकते हैं सपोजिटरी को। भैया लालच बुरा होता है डी का, पछताओगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पोर मोल्डिंग का डिस्क्रिप्शन ये आपके सामने है, संभल के रहिएगा। हम्म, चलिए, The tensile strength of suppository is measured by breaking strength, compressive strength, friability strength, shear strength. तो यहाँ पर एक वर्ड केवल आपको क्लियर दिख रहा होगा इस क्वेश्चन में कि जो कि सपोजिटरी से रिलेटेड है। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, फ्राइबिलिटी स्ट्रेंथ या शेयर स्ट्रेंथ जैसा टर्म आपने सपोजिटरी के लिए सुना नहीं होगा। सुना है क्या? बोला सर सुना तो नहीं है, लेकिन लेकिन समझ में भी नहीं आ रहा। तो बच्चों अपने एप्टीट्यूड को जगाइए, थोड़ा सोचिए, दिमाग पर प्रकाश डालिए, दिमाग की बत्ती जलाइए। बोला कि सर सुना सुना तो लग रहा है, एक सेंटेंस तो लग रहा है इसमें, एक ऑप्शन तो लग रहा है हमें कि ब्रेकिंग स्ट्रेंथ तो सपोजिटरी का एक, एक टेस्ट होता है, और सब टेस्ट हमने नहीं किए, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ तो जरूर किया है।
ये तो है, ये तो वो जिसके बारे में लेटर के बारे में बात कर रहा हूं। तो यहां पर ब्रेकिंग स्ट्रेंथ जो होता है वो सपोजिटरी कितनी आसानी से टूट रही है, मतलब उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ तो वही होता है। टेंसाइल स्ट्रेंथ मतलब फोर्स लगाने पर, जिस फोर्स को लगाने पर वो टूट जाए, ब्रेक हो जाए, उसको टेंसाइल स्ट्रेंथ बोलते हैं। तो मतलब ब्रेकिंग स्ट्रेंथ को बताने के लिए आप क्या यूज करते हो, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ से आप, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ के थ्रू आप सपोजिटरी का टेंसाइल मेजर कर सकते हो। A is the right answer. आप देख सकते हैं ये इसका जो कह सकते हैं पूरा का पूरा जो प्रोसीजर है आपके सामने है, मैंने क्लास में आपको डिस्कस भी कराया है। ओके, चलिए क्या बोलूंगा अब इस क्वेश्चन को। Which is the defect of coated tablet, capping, mottling, sticking, blistering. हाँ जी बच्चों, क्वेश्चन को सिंपल समझने की गलती ना करें। कुछ बच्चे क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ेंगे, बोला टैबलेट का डिफेक्ट तो ये भी होता है सर, ये भी होता है, ये भी होता है, ये भी होता है, लेकिन बच्चा इस बात को बिल्कुल नहीं भूल जाए, कोटेड का पूछा है। किसका पूछा है? कोटेड का। तो कैपिंग क्या होता है? Separation of tablet into partial और incomplete separation of tablet from the crown और bottom from the main body of tablet, capping normal defect है। Mottling, unequal distribution of colour, mottling है। Sticking, adherence of the tablet mass onto the die wall, इसमें कहीं कोटिंग का डिफेक्ट नहीं है। Blistering, local detachment of film from the tablet surface, जो आप फिल्म अप्लाई कर रहे हो उसका लोकली डिटैचमेंट हो गया टैबलेट सरफेस पर, सरफेस से वो क्या है, ब्लिस्टरिंग है कि नहीं? यस, तो क्या हो जाएगा आंसर? गोदरेज का ताला लगा दें, चलो भैया D is the right answer. और बता दिया मैंने पूरा डिस्क्रिप्शन, ज्यादा चर्चा करने की जरूरत नहीं है, आप समझदार हो। और सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आज के, सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड आज के इस पूरे के पूरे आ, क्लास की। चलिए मैं एक और अनाउंसमेंट, ये तो खैर अनाउंसमेंट लिखा हुआ है, लेकिन मैं न्यू बैच का अनाउंसमेंट आपको कर देता हूं यहां पर इस बैच के थ्रू। इस बैच के माध्यम से मैं न्यू बैच का अनाउंसमेंट करना चाहूंगा, जो अभी तक जुड़े नहीं है जो बच्चे। अप्रैल बैच स्टार्ट होने को है, अभी अप्रैल चल रहा है और अप्रैल के हो सकता है कि अप्रैल के लास्ट वीक में आपका GPAT 2025 के लिए नया बैच अनाउंस होने वाला है बच्चों, GPAT 2025 के लिए। और इसमें ये सारी फैसिलिटी आपको अवेलेबल है जो कि आपको मिलती चली आई है। और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इस डायग्राम, इस इमेज को, इस पिक्चर को देखते रहिए, इस पिक्चर को देखते रहिए और मोटिवेशन लेते रहिए, बहुत जरूरी है। मोटिवेशनल लेते रहिए, बहुत जरूरी है।
ठीक है, तो ये आपको ढेर सारी चीजें सब मिलने वाली है। मैं बताते बताते थक जाऊँगा, इतनी सारी चीजें हैं। एक लेक्चर इन सारे आपको खूबियों को बताने में निकल सकता है, लेकिन कभी लेंगे फुर्सत में। इंडिया की बेस्ट फैकल्टी आपको टीच करने वाली है, आपको पता ही है, कर भी रही है। चलिए बहुत अच्छे, आगे बढ़ते हैं। Purpose of seal coating, step of sugar coating, give smooth surface to the tablet, enhance weight of the tablet for coating, give sweet taste of the tablet, prevent moisture penetration into tablet. अगर हम शुगर कोटिंग के बारे में बात करें, शुगर कोटिंग का जो इनिशियल स्टेप होता है वो सील कोटिंग होता है। और सील कोटिंग का यूटिलाइजेशन हम क्यों करते हैं, क्योंकि अभी हमें बाद में शुगर के कोट अप्लाई कर रहे हैं हमें टैबलेट के ऊपर, तो शुगर का एक्वस सॉल्यूशन आप उसके ऊपर अप्लाई करते हो, तो एक्वस सॉल्यूशन अगर आप अप्लाई करोगे तो there will be chances of dissolution of the tablet, tablet dissolve हो सकती है आपके कोटिंग के दौरान ही। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, टैबलेट को मॉइस्चर से प्रिवेंट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको सील कोटिंग स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें डिफरेंट टाइप के सीलेंट जैसे जीन, सेलाक और कैप जैसे मटेरियल आप यूज करते हो और उसको टैबलेट को, आ, क्या करते हैं, आपको सील कोटिंग प्रोवाइड करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा जी, D is the right answer. Okay चलिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप की स्टेप्स होती हैं, seal coating, sub coating, syrup coating, polishing, ठीक है। तो ये सारी स्टेप्स होती हैं जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, हम, अ, शुगर कोटिंग अचीव करते हैं। बहुत अच्छे, नॉलेज चरम पर है आप लोगों की, मानना तो पड़ेगा भाई, इसमें कोई दो राय नहीं है। एक चीज पूछो चार चीज बता देते हो आप लोग, मुझे ही डर लगने लगा आप लोगों से। The active agent form of a core surrounded by a inner diffusion barrier. The active agent form of a core surround by an inert diffusion barrier. या ये हो गया आपका कोट और ये हो गया कोर। तो ये कौन सा सिस्टम है, ये कौन सा सिस्टम है? Micro capsules, microsphere, microspores, none of the above. हाँ जी बच्चों, कौन सा है? माइक्रो कैप्सूल के बारे में चर्चा हो रही है। माइक्रो कैप्सूल क्या होता है कि ऐसा रहता है जिसमें कोट होता है और कोट जो कि पॉलीमर का बना होता है, water soluble, water insoluble, enteric या वैक्सेस से, और अंदर उसके कोर पार्ट में आपकी ड्रग आइदर लिक्विड फॉर्म और इन दी सॉलिड फॉर्म में प्रेजेंट होती है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बेटा जी, A is the right answer, micro capsules. चलिए, तो ये माइक्रो कैप्सूल से आप देख सकते हैं यहाँ पर shellac is the coating material for the micro capsule of following category. अभी मैंने नाम ले दिए थे आपको, water soluble resin, water insoluble resin, enteric coated resin, wax resin. अभी क्वेश्चन किया थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने, ठीक है। अब उससे आप आंसर निकाल सकते हो। शेलाक कैसा मटेरियल होता है माइक्रो कैप्सूल को बनाने के लिए? हाँ जी बच्चों, कैसा होता है बताएँगे जरा।
आज तो मुझे आंसर देने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। शलाक, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, तेजी से आंसर आया, बहुत तेजी से आंसर आया संतोष का, बहुत बढ़िया संतोष, वेरी गुड। और संतोष नहीं, सभी बच्चों का आंसर सी आ रहा है, तो मतलब ये लग रहा है कि आप लोगों का तैयारी का लेवल एकदम से, एकदम से एफिल टावर से भी ऊंचाइयों पर ऊपर जा चुका है, बुर्ज खलीफा से भी ऊपर जा चुका है। ओवर कॉन्फिडेंस मत होना, लेकिन मैं कह रहा हूं तो ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, बोला सर जी ने बोला है तो आज से पढ़ाई बंद, बिल्कुल आराम करेंगे दो महीने की, हमारी तो अभी और हमें अभी लड़ाई और टफ होती चली जाएगी। आप देखते हैं हम गोल के नजदीक होते हैं तब हमें, क्योंकि हमारी, हमारी जो मेहनत है उसका अब रिजल्ट आने वाला है, मेन बैटल अभी चालू होने वाली है। आपकी जो आखिरी अंतिम लड़ाई होगी, जो जीपैट की डेट वाले दिन, जीपैट की जो भी डेट आएगी आपकी, उस दिन होगी आखिरी लड़ाई। अभी तो हम छोटी मोटी लड़ाइयां जीत रहे हैं, आखिरी लड़ाई तो वो लड़नी है हमें, वो जीतना है। और ये लड़ाई अगर आपने जीत ली तो वो हंसते खेलते हुए जीत जाओगे, बहुत आराम से, क्वालिफाइड हो गए, रैंक आएगी, लिख कर दे रहा हूं, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा? सी। आंसर क्या हो जाएगा? सी। बहुत बढ़िया संजीवन, एक्स्ट्रा। या आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप के मटेरियल होते हैं, water soluble, water insoluble, waxes, lipid और एंटेरिक कोटिंग मटेरियल, जो कि हमारे क्वेश्चन में था। What are the objective of micro encapsulation except? Except पूछा है तो बायो अवेलेबिलिटी को इंक्रीज करता है, बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन ए तो 100% सही है। To obtain the target drug delivery, आप लिगेंड लगा दीजिए, टारगेटेड ड्रग डिलीवरी मिल जाएगी। To reduce the gastric irritation, जी हाँ, ड्रग का रिलीज को स्लो करता है तो गैस्ट्रिक इरिटेशन कम होता है। Reduce the reactivity of the drug from receptor, ये तो बात कुछ हजम नहीं हुई, ये बात कुछ हजम नहीं हुई। फिर मतलब क्या रहेगा, अगर रिएक्टिविटी को कम ही कर देगा, वैसे तो ऐसा होता नहीं है, कोई करने कमियां ज्यादा नहीं कर सकता, लेकिन अगर कम कर देगा तो किस बात का वो डोजेस फॉर्म, किस टाइप का, किस बात का वो ड्रग डिलीवरी सिस्टम, तो क्या हो जाएगा आंसर? आंसर क्या हो जाएगा यहां पर? आंसर क्या हो जाएगा? बी, एकदम से बी। बॉम्बे की तरफ चलेंगे हम, बॉम्बे की तरफ चलेंगे, नया मुंबई पुराना बॉम्बे, बी बॉम्बे, यस। ये इसके आ, कह सकते हैं कि ये इसके माइक्रो कैप्सूल्स के डिफरेंट टाइप के ऑब्जेक्ट्स हैं जो आप देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए थोड़ा तेजी से चलते हैं हम लोग, अभी थोड़ा स्लो हो गए हैं, क्वेश्चन अभी बहुत सारे बचे हुए हैं। Purpose of encapsulation of the progesterone, progesterone, taste masking, reduce the gastric irritation, sustained release, all of the above. क्या होगा बच्चों आंसर इसका? Please mention the question number, तो मुझे खुशी होगी कि इसी क्वेश्चन का आंसर है। Please mention the question number.
हाँ जी, मैं यहीं पर ही हूँ जहाँ आप पूछ रहे हैं। क्या होगा answer? All of the above. चलिए चेक कर लेते हैं बेटा। सस्टेन्ड रिलीज होता है, ऑल ऑफ द अबव नहीं होता, सस्टेन्ड रिलीज। प्रोजेस्टेरोन का बेटा, प्रोजेस्टेरोन टेस्ट मार्किंग या रिड्यूस, यहाँ पर स्पेशल जो प्रोजेस्टेरोन का जो माइक्रो कैप्सूल्स बनता है वो सस्टेन्ड रिलीज के लिए बनता है, ना कि टेस्ट मास्किंग के लिए, रिड्यूस गैस्ट्रिक इरिटेशन के लिए। वही मैं बोलता हूँ बेटा, डी आंसर देखकर ललचाया मत करो, कितनी बार बोला। चलिए तो देख सकते हैं आप, acetaminophen, aspirin test masking, isoniazid, dinitrate, progesterone sustained release, urease, permeability, selection of enzyme, KCl, reduce gastric irritation, vitamin A palmitate, prevent oxidation. चलिए डी नहीं होगा। Anti cake agent used in the preparation of microcapsule, PG 4000, polysorbate 20, phthalate ester, magnesium stearate. लालच बुरी बला, तो डी के चक्कर में फंस मत जाना, नहीं तो दुख के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। एक नंबर का नुकसान, माइनस मार्किंग का 1 मार्क का और 4 मार्क्स उस क्वेश्चन के भी चले जाएँगे। क्या होगा? डी, बहुत बढ़िया, डी आंसर आया। अजय, शुभांजन, अरे वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चा। चलिए D is the right answer. Magnesium stearate यहाँ पर एंटी केकिंग एजेंट की तरह यूज किया जाता है, किसके लिए? आपके माइक्रो कैप्सूल में। Anti take agent, sorry anti caking agent, anti take agent, taking से बचाएगा, मतलब टेकिंग मतलब स्टिकीनेस से बचाएगा, एंटी टेक। ओके, तो एंटी टेक में क्या दिख रहा है? एक ही अकेला दिख रहा है, मैग्नीशियम स्टीरेट। तो यहाँ पर देखिए ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको देखा कि एडहेशन ऑफ फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए एंटी टेक एजेंट, जैसे आप लुब्रिकेंट ग्लाइडेंट यूज करते थे हम किसके लिए, टैबलेट में, कैप्सूल में, यहाँ पर एंटी टेक एजेंट होते हैं। क्या होते हैं? एंटी टेक एजेंट होते हैं। बहुत अच्छे। Which of the following method of micro encapsulation is not a physicochemical method? Physico-mechanical method, sorry. Physico-mechanical, physicochemical नहीं, physico-mechanical method नहीं है। कीवर्ड हमें हाईलाइट करना है ताकि गलती ना हो, नॉट। और दूसरा कीवर्ड फिजिको मैकेनिकल, देखिए पढ़ने में मेरे से गलती होगी तो आंसर गलत निकल के आएगा। Pan coating, air suspension, spray drying, ये सभी की सभी आपकी फिजिको मैकेनिकल मेथड, अ, मेथड होती हैं। पैन कोटिंग हो, एयर सस्पेंशन हो या फिर स्प्रे ड्राइंग हो। लेकिन कोएसर्वेशन फेज सेपरेशन जिसमें थ्री मिसिबल फेजेस डेवलप होती हैं और फिर उसके बाद, अ, deposition on to the surface, then, uh, rigidization of the polymer होता है। तो मतलब आंसर क्या होगा, क्या होगा आंसर? अब तो मैंने एक्सप्लोर कर ही दिया सारी चीजें, तो आंसर क्या होगा?
सी। चलिए, तो ये आपकी फिजिको मैकेनिकल, फिजिको केमिकल मेथड और कोइसर्वेशन, फिजिको मैकेनिकल में आपके पैन कोटिंग, एयर सस्पेंशन और स्प्रे ड्राइंग मेथड आएँगे। चलिए, आहा हा, लिमुलस अमीबोसाइड लाइजेस्ट, लाल, मेरे लाल टेस्ट, ये लाल बहुत अच्छा है। Lal test utilize the enzyme activity which is extracted from mice, amoeba, horseshoe crab, Staphylococcus aureus. हाँ जी बच्चों, मुझे पता है इसका आप लोगों के पास पूरा लिटरेचर आपके दिमाग में बसा हुआ है कि व्हाट डू मीन बाय लाल। Lal test is perform for the detection of the pyrogen. Pyrogen not be, not must be present, must not be present in the any type of parenteral preparation. तो पेरेंटल प्रिपरेशन की डिपायरोजेनेसिटी, डिपायरोजेनेसिटी को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग लाल टेस्ट परफॉर्म करते हैं। लाल टेस्ट में लाल का पहला वाला L Limulus, A for amoebocyte, L for lysate. Limulus is the species of the horseshoe crab, amoebocyte is the cell of horseshoe crab, lysate is the compound which is obtained from the amoebocyte of the horseshoe crab. Okay, तो आंसर क्या हो जाएगा? यस, आंसर क्या हो जाएगा? सी, हॉर्सशू क्रैब। चलिए, ये देख सकते हैं आप, पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है लाल टेस्ट का। एक इनविट्रो टेस्ट होता है और कंफर्मेटरी टेस्ट होता है एक तरीके से। यहाँ पर क्या होता है, यदि आपकी प्रिपरेशन ऑफ पायरोजन प्रेजेंट है तो, अ, आपका जो लाइजेट है उसके साथ मिलकर क्लॉट बना लेता है, और नहीं प्रेजेंट है तो क्लॉट नहीं बनाता। चलिए आगे बढ़ते हैं। कैप्सूल, अरे रे रे, किस capsule are which type of dosage form? Solid, liquid, semi solid, gaseous. Answer दोगे कि आगे बढ़ा दूँ? इस क्वेश्चन का आंसर दोगे कि आगे बढ़ा दूँ? क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बढ़ा दूँ आगे? <laughs> चलिए, सॉलिड डोजेस फॉर्म होता है, आपको पता है, इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन आपको है। चलिए, यूनिट डोजेस फॉर्म होता है। The moisture content of capsule shell is determined by IR spectroscopy, toluene distillation method, aquagel machine, Irbeka की। ये क्वेश्चन का भी आंसर आपको पता होगा। <laughs> बीसीडी नहीं है क्या? वो भी हो जाएगा, हो, हो जाएगा। वो ऑल अगर देता एक ऑप्शन तो आप उसमें जरूर लगाते। अगर ऑल दे देता, all A solid dosage form, semi solid dosage form, gaseous और डी ऑल ऑफ द अबव, तो कुछ बच्चे ऑल ऑफ द अबव लगा देते, मुझे पता है। ऑल दिखा और ललचा गए। Yes, toluene distillation TDM, TDM use किया जाता है आई, आ, कैप्सूल सेल की, आ, कह सकते हैं मॉइस्चर कंटेंट को डिटरमाइन करने के लिए। चलिए, बहुत बढ़िया।
कि टॉलुइन डिस्टिलेशन मेथड से हम कितना परसेंटेज वाटर का आपके कैप्सूल सेल में रिमेन है आफ्टर द ड्राइंग, उसको टेस्ट करने के लिए हम टॉलुइन डिस्टिलेशन मेथड यूज करते हैं। बहुत अच्छी। एक और important information, ranker batch for GPAT 2024 शुरू हो चुका है 21 जनवरी 2024 से, और इसका जो ऑफर प्राइस अभी है 3499 है। इस पर आपको मिलने वाला है 300 plus live classes, 500 plus online test, rapid revision, 25, uh, plus class test और साथ ही साथ बहुत सारी चीजें। आगे बढ़ते हैं। Approximate particle size range of micro capsules prepared by air suspension method, 2 to 5000 micron, 35 to 5000 micron, 600 to 5000 micron, 1 to 500, 5000 micron. क्या होगा आंसर? बहुत बढ़िया, 35 टू 5000 माइक्रोन। नोट्स खोल के तो आंसर नहीं देते हो, बताना तुम लोग सही सही आंसर करते हो ना, चीटिंग तो नहीं करता कोई? पता चला नोट्स खोल के आंसर दे रहे हो आप, देख के सर ने पूछा आंसर, फटाफट कैप्सूल खोला आंसर कर दिया। ऐसा नहीं करना बिल्कुल ना, पाप लगेगा नहीं तो। 35 to 5000 micron, very good, B is the right answer. तो देखिए ये साइज है, आप याद रख सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। Identify the mismatch pair in context of the microbial death kinetic. N naught bioburden, Z resistance value, NU probability of non-sterility, D none of these. हम्म, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ, अब बताओ इसका आंसर, बताओ बताओ। अच्छा स्किप कर दें, बहुत बढ़िया। हाँ हाँ, कुछ लोग दे रहे हैं डी आंसर। हाँ, जो डी आंसर दे रहे हैं वो एकदम से करेक्ट है। मैंने पहले बोला कि हर चमकदार चीज सोना नहीं होती और हर काली चीज कोयला नहीं होती, उसी तरीके से हर ऑल आंसर करेक्ट नहीं होता और हर नन आंसर इनकरेक्ट नहीं होता। उसी सीरीज में उसी बात को सही करने के लिए ये क्वेश्चन दिया गया है। एन नॉट का मतलब बायोबर्डन बिल्कुल सही है, जेड का मतलब रेजिस्टेंस वैल्यू बिल्कुल सही है, N U is the probability of non sterility होता है। तो मिसमैच पूछा है ना, कोई मिसमैच नहीं, सभी मैच्ड है, सभी मैच है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा D, none of these. None of these भी आंसर हो सकता है, साबित हो चुका है। चलिए ये देख सकते हैं, N naught bioburden, Z resistance value, F sterilization process equivalent time, F naught sterilization process equivalent time, N naught is the probability of non sterility. चलिए Tonicity that can be tolerated by the eye 0.75 to 15%, 0.9 to 1.6%, 0.7 to 0.9%, 0.5 to 1.9%. अब ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, अगर इसको देखेंगे हमारी आई जो रहती है कि थोड़ा सा हाइपोटोनिक और थोड़ा सा हाइपरटोनिक टॉलरेट करने की एबिलिटी रख सकती है। तो टॉलरेट रेंज पूछी है इसमें। अब देखेंगे ऑप्शन ए में देखेंगे तो इसमें 15% बहुत ज्यादा, तो ये नहीं होगा। इसमें अगर देखें तो 0.9% आइसोटोनिक है, तो ये भी नहीं होगा, रेंज पूछी है। इसको अगर देखें 0.7 टू 0.9% ये अपर लिमिट, ये भी आइसोटोनिक है। यहां पर हमें एक ही ऑप्शन दिख रहा है, कौन सा? ऑप्शन डी, जो कि एक रेंज को बता रहा है, एक अच्छी खासी रेंज को बता रहा है कि हमारी आई 0.5% NaCl से लेकर 1.9% NaCl के बराबर ऑस्मोटिक प्रेशर को टॉलरेट कर सकती है। इसमें सभी बच्चे ने गलत आंसर किया है। आज ही मॉर्निंग में पढ़ाया था, बिल्कुल आज ही मॉर्निंग में बताया था। सी कैसे हो जाएगा, रेंज पूछा है। हाइपो और हाइपर दोनों तो होनी चाहिए, हाइपो और हाइपर दोनों। बहुत बच्चों का गलत है, बहुत सारे बच्चों का गलत है answer. D is the right answer. देखिए ये है पॉसिबल डिस्क्रिप्शन, यहां पर क्लियर मेंशन है 0.5 टू 2% मतलब 0.9, 1.9% के आसपास। Irritancy of a chemical can be detect, uh, can be detected by, किसी भी टॉपिकल डोजेस फॉर्म होता है उसमें इरिटेंसी टेस्ट हम लोग परफॉर्म करते हैं। तो इरिटेंसी टेस्ट में कौन सा टेस्ट होता है? Draize test, Draize test, pyrogen test, Lal test. बेटा रेंज पूछा है, उसमें रेंज पूछा गया था, तो रेंज कुछ हाइपोटोनिक कुछ हाइपरटोनिक। यहां पर क्या होगा? ड्रेस टेस्ट। एक आंख बंद करके इस क्वेश्चन को अगर लगाओगे तो उसका भी आंसर क्या होगा? ड्रेस टेस्ट होगा। तो इरिटेंसी के लिए हम कौन सा टेस्ट लगाते हैं? ड्रेस टेस्ट लगाते हैं। चलिए आगे बढ़ चलते हैं। Next question, matting of eyelid is side effect. Matting, eye ointment, eye gel, both eye ointment and eye gels, Ocusert. Yes, matting. Matting में क्या होता है एक्चुअली में, आईज के ऊपर व्हाइटिश व्हाइटिश सा हो जाता है आई के साथ, उसको बोलते हैं मैटिंग बोलते हैं। तो ये आई ऑइंटमेंट और आई जेल दोनों का एक तरीके से साइड इफेक्ट होता है, दोनों का होता है, दोनों का साइड इफेक्ट होता है। तो इस लिहाज से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? C, both Eye ointment and eye gel. तो आप देख सकते हैं इस तरीके का मैटिंग हो जाता है, ये आप देख रहे हो, ये यहाँ पर, ये आप देख पा रहे होगे यहाँ पर इस तरीके का आईलिड इन्फ्लामेशन, ब्लीफेराइटिस इसको बोलते हैं, ब्लीफेराइटिस आईलिड इन्फ्लामेशन, इसको मैटिंग ऑफ आईलिड के नाम से भी जाना जाता है। चलिए next question, softening and reshaping with multiple time by application of heat and mechanical force is possible for. कोई प्लास्टिक है उसको आप मेल्ट कर लो, सॉफ्ट कर लो, उसको रीशेप कर लो मल्टीपल टाइम, तो उसको क्या बोलेंगे हम? Thermoset plastic, thermoplastic, commodity plastic, engineering plastic. चलिए B thermoplastic, very good, B is the right answer. Thermoplastic ऐसा प्लास्टिक होता है जो बार-बार उसको टेम्परेचर देंगे और रीशेपिंग कर सकते हैं उसके मल्टीपल टाइम्स, तो बी आंसर हो जाएगा। ये डिफरेंट टाइप के प्लास्टिक्स हैं, थर्मोप्लास्टिक को बार-बार आप रीशेपिंग नहीं कर सकते। ओके चलो, Crocin strip is which type of pharmaceutical packaging? Crocin strip आपने आज, आज देखी होगी, तो किस टाइप की पैकेजिंग में आती है? प्राइमरी पैकेजिंग, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी। मतलब क्रोसिन स्ट्रिप में जो स्ट्रिप होती है वो किस टाइप की पैकेजिंग है, कुल मिला के पूछा गया है। ओके, वह पैकेजिंग जो कि डोजेस फॉर्म के डायरेक्टली कांटेक्ट में होती है उसको प्राइमरी पैकेजिंग बोलते हैं, और प्राइमरी पैकेजिंग को कवर करता हुआ सेकेंडरी पैकेजिंग होता है, और सेकेंडरी पैकेजिंग को कवर करता हुआ टर्सरी पैकेजिंग होता है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? ए, प्राइमरी पैकेजिंग, क्वाटरनरी जैसा कुछ नहीं होता। Very good. Antioxidant used in plastic, plastic में कौन सा एंटीऑक्सीडेंट यूज करते हैं? Cresol, substituted phenol, titanium dioxide या अल्ट्रामेराइन, कौन सा फिनॉल यूज करते हैं? बहुत अच्छा खेल रहे हो आप लोग अभी तक, अच्छे क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन को छोड़कर आप लोगों से, आप लोगों ने लगभग लगभग सभी क्वेश्चंस के आंसर करेक्ट दिए हैं। ओके, क्या होगा? क्रिसोल, वेरी गुड। क्या होगा आंसर? क्रिसोल। चलिए देखते हैं answer, is the right answer. Antioxidant plastic के लिए हम क्रिसोल यूज करते हैं। क्रिसोल मतलब एक तरीके का फिनॉल का क्या होता है, एक, अ, डेरिवेटिव होता है, उसको आप यूज कर सकते हो एज अ एंटीऑक्सीडेंट प्लास्टिक के लिए। ये डिफरेंट टाइप के मटेरियल होते हैं जो कि प्लास्टिक के बनाने के लिए हम लोग यूज करते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इनमें से एक इंपॉर्टेंट जो है आपका क्रिसोल, आप देख सकते हैं एंटीऑक्सीडेंट आपके प्लास्टिक के ऑक्सीडेशन से प्रिवेंट करेगा आपको।
चलिए, filling of sterile container with the commercially sterile product is known as passive packaging, active packaging, intelligent packaging और एसेप्टिव पैकेजिंग। किसके बारे में बात हो रही है? स्टेराइल कंटेनर की फिलिंग के बारे में बात हो रही है। तो स्टेराइल कंटेनर की जो फिलिंग होती है वो किस एरिया में होती है? किस एरिया में होती है? स्टेराइल की फिलिंग किस एरिया में, स्टेराइल प्रिपरेशन की फिलिंग आप किस एरिया में, किसमें करते हो? एसेप्टिक एरिया में करते हो, तो मतलब इस पैकेजिंग क्या कहलाएगी? एसेप्टिक पैकेजिंग कहलाएगी। एसेप्टिक एरिया, एसेप्टिक एरिया वह एरिया होता है जो कि total, uh, total viable form of micro organism से फ्री होता है। Yes, D is the right answer. Okay, चलिए, sodium starch glycolate is associated with the which type of disintegrate, disintegration mechanism? Liquid uptake और wicking action, effervescence, swelling, all of these. Yes, देखिए एफरवेसेंस एक्शन के लिए CO2 होना जरूरी है, स्वेलिंग के लिए इसको गम होना जरूरी है, लेकिन सोडियम, अ, स्टार्च ग्लाइकोलेट जो होता है, ठीक है, सोडियम स्टार्च ग्लाइकोलेट जो होता है ये आपका किस टाइप का, हम्म, आंसर क्या होगा? ए। चलिए, A is the right answer. आप देख सकते हैं पॉसिबल डिस्क्रिप्शन। चलिए, substance used to reduce the friction during tablet compression and facilitate the ejection of the tablet from the die cavity is called. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लुब्रिकेंट, ग्लाइडेंट, एंटी एडहेरेंट, ह्यूमेक्टेंट। क्या होगा बच्चों आंसर? लो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए डिस्क्रिप्शन का। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंट क्या करता है? जब टैबलेट कंप्रेस होती है तो उस दौरान फ्रिक्शन को रिड्यूस करता है और साथ ही साथ इजेक्शन को भी फैसिलिटेट करता है। Lubricant is the right answer.
ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेना हो उनको ले सकते हैं। ठीक है, चलिए। Identify the correct statement. Zeparox is the brand name of mannitol. No, Zeparox is the brand name of the lactose. Amberlite is the brand name of dextrose. Dextrose का, uh, सेरिलोज होता है, not Amberlite. Primojel is the hydrolyzed starch, not hydrolyzed starch. Avicel is the brand name of microcrystalline cellulose. ये सही है, ये एकदम से सही है। C is the right answer, C एकदम से करेक्ट है। माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज का जो कह सकते हैं ब्रांड नेम होता है एबीसीएल पीएच 101, एबीसीएल पीएच 102 होता है। डेक्सट्रोज का सेरिटॉल, मैनिटॉल का परलटॉल, हाइड्रोलाइज्ड स्टार्च का प्रीमोजेल। ओके, चलिए। Foaming during liquid filling can be reduced by following way except. जो फॉर्मिंग लिक्विड फिलिंग करते हैं, लिक्विड प्रिपरेशन की फिलिंग करते हैं, तो, अ, फॉर्मिंग को, अ, जो आप क्या, अ, कह सकते हैं एक तरीके से फॉर्म प्रोड्यूस होता है, तो उसको कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, और इनमें से एक तरीका वो नहीं है। Increase in the speed of the filling line, minimize the product turbulence, close system filling, defoaming devices. तो बच्चों यहाँ पर मिनिमाइज द प्रोडक्ट टर्बुलेंस से आप फॉर्मिंग को रोक सकते हो, क्लोज सिस्टम फिलिंग से आप टर्बुलेंस को रोक सकते हो, डिफॉर्मिंग डिवाइसेस से आप टर्बुलेंस को रोक सकते हो, लेकिन स्पीड बढ़ाने से टर्बुलेंस आप फॉर्मिंग को रोक नहीं सकते। तो इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? A, A is the right answer. Except पूछा है। ओके, फॉर्मिंग के मिनिमाइज करने का वे ये है आपके पास, इसको देख सकते हैं आप। चलिए, chlorobutanol is used as antioxidant, buffering agent, preservative, solubilizer. ना तो ये एंटीऑक्सीडेंट होता है, ना ये बफरिंग एजेंट होता है, ना ही सोल्युबलाइजर होता है। ये प्रिजर्वेटिव होता है, वो भी किस कैटेगरी का प्रिजर्वेटिव? आपके न्यूट्रल कैटेगरी का प्रिजर्वेटिव, वो भी आपके अल्कोहल कैटेगरी का प्रिजर्वेटिव। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर, सही आंसर क्या है, करेक्ट आंसर क्या है, परफेक्ट आंसर क्या है? C, preservative, not A antioxidant. C preservative. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। C not B, not A, not D. Chlorobutanol कब से एंटीऑक्सीडेंट होने लगा, बफरिंग एजेंट कब से होने लगा? ये सी होगा आंसर, न्यूट्रल कैटेगरी का। Identify the wrong HLB combination. बहुत सिंपल क्वेश्चन। HLB 123 anti foaming agent correct है, HLB 326 water in emulsifier correct है, HLB 3216 डिटर्जेंट करेक्ट है, HLB 325 वेटिंग एजेंट या स्प्रेडिंग एजेंट नहीं बेटा, 7 टू 9 होता तब ये करेक्ट होता है, ये 3 टू 5 दिया हुआ है, 3 टू 5 में मतलब क्या होगा, ये इनकरेक्ट कॉम्बिनेशन हो जाएगा।
क्या हो जाएगा? इनकरेक्ट कॉम्बिनेशन हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही और एकदम से परफेक्ट आंसर, सौ फीसदी सही आंसर क्या होगा? C, C is the right answer. H L V scale में आप देख सकते हैं, कई बार हम लोगों ने देखा है, इस चीज को पढ़ा है, समझा है, जाना है, तो इसमें ज्यादा कुछ है भी नहीं आपके लिए। चलिए, सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो आपके पास है, मेरे ख्याल से जितने बच्चे अभी यहाँ पर जो तैयारी कर रहे हैं जीपैट की, उनके पास हर किसी के पास ये बुक होगी, GPAT theory book, GPAT at finger tips. हालांकि इसकी एमसीक्यू की, एमसीक्यू वाला जो वॉल्यूम है वो भी आ चुका है, मेरे ख्याल से बहुत सारे बच्चों ने परचेज भी कर लिया होगा, और ये फुली कलर्ड बुक है और जीपैट की प्रिपरेशन के लिए बेस्ट टूल होगा। चलिए, which is an example of ampholytic surfactant. Ampholytic surfactant का कौन सा एग्जांपल होता है? सिट्रीमाइड, एस, एस एल एस, ट्राइडेकेनॉल और लेसिथिन। क्या होगा? एम्फोलाइटिक पूछा है, एम्फीफिलिक नहीं, एम्फोलाइटिक। तो इसमें एक ही एम्फोलाइटिक दिख रहा है, वो कौन सा? लेसिथिन। लेसिथिन बहुत अच्छा एमल्सीफायर होता है, बायोकम्पेटेबल होता है और एम्फोलाइटिक भी होता है। डी आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों? D is the right answer, lecithin. ये देख सकते हैं आप डिफरेंट टाइप के इमल्सीफायर। ओके, चलिए, which of the following is an example of hemiester anionic surfactant for pharmaceutical emulsions? Sulfosuccinate, sarco, sarcosinate, taurate, lactylates. Question कई बार कर चुके हैं हम इस टाइप का। हाँ जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर 6142 का आंसर क्या होगा? सल्फोसक्सिनेट। चलिए चेक करते हैं। जी हाँ बिल्कुल, आप बिल्कुल करेक्ट है। सल्फोसक्सिनेट जो है हेमिस्टर एनायनिक सर्फेक्टेंट होते हैं जो कि PHARMACEUTICAL EMULSION में एज एमल्सीफायर यूज कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है। हेमिएस्टर सीरीज में आपका सल्फोसक्सिनेट और सोडियम डाइऑक्टिल, ये हेमिस्टर के, अ, एग्जाम्पल होते हैं। सार्कोइड्स में लोरेल सार्कोसिनेट्स और मिसलेनियस में सिट्रीमाइड और सिटाइल पायरिडीनियम क्लोराइड आएगा। चलिए, dry gum method is also known as continental method, English method, bottle method, Forbes method. इसके लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताया था। ड्राई मेथड, हमारे यहाँ जो इंडियन कॉन्टिनेंट है वहां सूखा बहुत पड़ता है, गर्मी बहुत पड़ती है, और इंग्लैंड में बारिश बहुत होती है। तो इंग्लिश मेथड कौन सी होती है? वेट मेथड होती है। जो कंटिनेंटल मेथड होती है वो कौन सी होती है आपकी? ड्राई गम मेथड होती है। कौन सी होती है? ड्राई गम मेथड होती है। तो इस क्वेश्चन का सही और परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? A, continental method.
देखिए आप देख सकते हैं possible description. A high contact angle value indicate, high contact angle अगर है तो मतलब फ्लो प्रॉपर्टी कैसी होगी, कम होगी। चलिए ये तो तय हो गया। Cohesive force predominate between solid and liquid, adhesive force predominate between solid and liquid, uh, adhesive and cohesive force both predominate, uh, predominate between solid and liquid, and adhesive and cohesive forces between solid and liquid are equal. High contact angle, sorry angle of repose नहीं, कॉन्टैक्ट एंगल पूछा है, सॉरी कॉन्टैक्ट एंगल पूछा है इसमें। कॉन्टैक्ट एंगल मतलब वेटिंग प्रॉपर्टी के बारे में चर्चा की गई है। तो यहाँ पर क्या होगा कि कॉन्टैक्ट एंगल अगर ज्यादा है तो वेटेबिलिटी कम होगी, कॉन्टैक्ट एंगल ज्यादा है तो वेटेबिलिटी कम होगी। तो मतलब कहीं ना कहीं आपको वेटेबिलिटी को प्रमोट करने के लिए एडेसिव फोर्स को प्रमोट करना पड़ेगा, एडेसिव फोर्स को प्रमोट करना पड़ेगा। किसको प्रमोट करना पड़ेगा? एडेसिव फोर्स को प्रमोट करना पड़ेगा। कोहेसिव फोर्स ज्यादा होंगे, कोहेसिव फोर्स किस किस के बीच में होंगे? सॉलिड सॉलिड मॉलिक्यूल के बीच, लिक्विड लिक्विड मॉलिक्यूल के बीच। लेकिन एडेसिव फोर्स किसके बीच होंगे? सॉलिड और लिक्विड मॉलिक्यूल्स के बीच। किसके बीच होंगे? सॉलिड और लिक्विड मॉलिक्यूल्स के बीच में। तो डेफिनेटली यहाँ पर कॉन्टैक्ट एंगल को, ठीक है ना, कॉन्टैक्ट एंगल को यदि कम करना है तो एडेसिव फोर्स बढ़ाने पड़ेंगे, कॉन्टैक्ट एंगल को ज्यादा करना है तो कोहेसिव फोर्स बढ़ाने पड़ेंगे। तो इस हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा? ए, नॉट बी बेटा, A is the right answer. B कैसे दे रहे हो आंसर? बी तो हो ही नहीं सकता, बी में कॉन्टैक्ट एंगल रिड्यूस हो जाएगा। ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट एंगल जैसे जैसे डिक्रीज हो जाएगा मतलब एडेसिव फोर्स बढ़ते चले जाएँगे, कॉन्टैक्ट एंगल जैसे जैसे बढ़ता जाएगा कोहेसिव फोर्सेस प्रीडोमिनेट होते चले जाएँगे। Hardness of tablet is measure by, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, Pfizer hardness tester, strong cob tester, Irbeka hardness tester और D all of the above. क्या होगा आंसर? फाइजर टेस्टर यूज करते हो, स्ट्रॉन्ग कॉब यूज करते हो, इरविका भी यूज करते हो, तो इस लिहाज से सही आंसर क्या हो जाएगा? D. D is the right answer. सभी के सभी यूज करते हैं टैबलेट की हार्डनेस को मेजर करने के लिए। आप देख सकते हैं मॉन्सेंटो, स्ट्रॉन्ग कॉब, फाइजर, इरविका, सोलेनाइजर, ये सभी के सभी यूटिलाइज किए जाते हैं। The first stage of wetting on addition of a granulating agent to the powder is characterized by which of the following? Capillary state, pendular state, funicular state और droplet state. कौन सी स्टेट होती है पहले? ये क्वेश्चन आ चुका है।
क्या होगा? सबसे पहली जो स्टेज होती है वो पेंडुलम जैसा बनता है। मैंने बोला पीएफ, पेंडुलर स्टेट होती है सबसे पहले। कौन सी होती है? पेंडुलर स्टेट। ओके, तो इस लिहाज से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बी, पेंडुलर स्टेट। और इसका याद रखने का ट्रिक है पेंडुलर, जो आपका फ्यूनिकुलर और कैपिलरी, और लास्ट में आता है आपका ड्रॉपलेट। तो पीएफसीडी, पीएफ निकालकर सीडी खरीद कर लेकर आया, पीएफसीडी, ये इस तरीके से पेंडुलर, फ्यूनिकुलर, कैपिलरी और ड्रॉपलेट, पीएफसीडी। चलिए, वेरी कैप 1200, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Capsule weighing machine, filling machine, dusting and polishing machine, cleaning and polishing machine. Filling machine के लिए आपको अगर हम बात करें तो आपका, अ, जो एकोफिल मशीन आती है। डस्टिंग और पॉलिशिंग के लिए आपका पी, अ, स्लनाइजर और क्लीनिंग और पॉलिशिंग के लिए पीएम सिक्सटी। और वेरिकॉप के बारे में बात करें तो कैप्सूल वेइंग मशीन होती है। वेरिकॉप कैसी होती है आपकी? कैप्सूल वेइंग मशीन होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? A, capsule weighing machine. Rotofill pellets की फिलिंग के लिए, रोटो शॉर्ट कैप्सूल की शॉर्ट नहीं, रोटोवे capsule weighing, Varicap capsule weighing, quick quill seal filling of liquid, Irvika की dusting and polishing, Sylinder PM sixteen cleaning and polishing. Pan polishing of capsule is done by Acela Kota, Rotoshot, Irvika की पीएम सिक्सटी। रोटो शॉर्ट के बारे में बात करें तो अभी देखा शॉर्टनिंग ऑफ कैप्सूल, इरविका की क्लीनिंग के लिए यूज करते हैं, पीएम सिक्सटीन भी क्लीनिंग के लिए पॉलिशिंग के लिए यूज करते हैं, इरविका की आपकी डिडस्टिंग और पॉलिशिंग के लिए, और पीएम सिक्सटीन क्लीनिंग और, अ, पॉलिशिंग के लिए। लेकिन जो कोटे की बात आती है उसके लिए असीला कोटा नाम से समझ, पान पॉलिशिंग, पान पॉलिशिंग में क्या कौन यूज करते हैं आप? असीला कोटा यूज करते हो। ओके, तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? ए, असीला कोटा। Which of the following used for the filling the powder into soft gelatin capsule? Rotofill, Rotoshot, Ecogel, Rotoway. Rotofill pellets की फिलिंग के लिए हम यूज करते हैं, रोटोशॉट शॉर्टनिंग के लिए यूज करते हैं, रोटोवे वेइंग के लिए यूज करते हैं। तो यहां पर क्या आंसर हो जाएगा? यहां पर आंसर हो जाएगा एकोजेल। एको, एको मतलब सॉफ्ट, सॉफ्ट जिलेटिन की फिलिंग के लिए, ठीक है, हम एकोजेल, अ, कह सकते हैं कि आप एकोजेल मशीन को यूज करते हो। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सी। आप देख सकते हैं एकोजेल प्रोसेस। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, बहुत simple question. Viscosity of gelatin in capsule manufacturing is a measure of softness, hardness, cohesive strength, molecular chain length.
क्या होगा आंसर? सॉफ्टनेस हार्डनेस किसके ऊपर डिसाइड होती है? आपकी प्लास्टिसाइजर के ऊपर डिसाइड होती है। कोहेसिव स्ट्रेंथ जो होती है आपका ब्लूम स्ट्रेंथ होता है, जो आपका कह सकते हैं कि जो आपके जिलेटिन मॉलिक्यूल की प्रॉपर्टी होती है। Viscosity specially molecular chain length का मेजरमेंट होता है, मॉलिक्यूलर चेन लेंथ को एक्सप्रेस करता है। तो D is the right answer of this question, D. चलिए, तो आप देख सकते हैं पॉसिबल डिस्क्रिप्शन। तो ये था आज का महामैराथन सीरीज का पार्ट, और आपने इसमें 50 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और डेफिनेटली आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आज सही भी होंगे, हुए, हुए होंगे। तो दोस्तों जाते जाते इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, GDC GPAT achiever test number 18 आपका 15 अप्रैल को होने वाला है। टाइमिंग आपकी वही 7 पीएम से लेकर 7 पीएम, मतलब 15 अप्रैल से 16 अप्रैल तक। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, गूगल Playstore पर जाकर GDC classes app को डाउनलोड करना है, प्रॉपर इंस्टॉल करना है, बैच में एंटर करना है, प्लस का बटन दबाना, GDC GPAT24 batch code आपको अप्लाई करना है और आपका टेस्ट ये ओपन हो जाएगा। टेस्ट देना मत भूलिएगा, टेस्ट जरूर अटेंड कीजिएगा। अभी लास्ट क्लास में जितने ज्यादा आप टेस्ट देंगे आपकी तैयारी में उतना ही ज्यादा निखार आएगा। चलिए बच्चों, ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ, कुछ और मोर, अ, कुछ और इंफॉर्मेशन के साथ, कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। Thank you so much, take care, bye bye, good night. और सभी को नवरात्रि और हिंदू नववर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you so much, take care, bye bye.